अभी इस वीडियो में हम LCM of 80 85 90 find करना सीखेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना। अन्य वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पड़ी है, वहाँ से जाकर देखें। इसके लिए हम दोस्तों क्या करते हैं, इनका प्राइम Factorization करते हैं। देखिए प्राइम Factorization कुछ ऐसे करते हैं। आपके जो Prime number है जो मैंने यहाँ पर लिखे हैं कुछ, इनसे डिवाइड करना शुरू करते हैं। शुरुआत कहाँ से करनी है, सबसे छोटे Prime number से, यानी अपने टू से शुरुआत करनी है। तो देखिए हम टू से डिवाइड करते हैं तो ये आपका टू से कंप्लीट डिवाइड हो जाता है, ये भी टू से कंप्लीट डिवाइड हो जाता है, लेकिन यह नहीं हो रहा है तो इसको जैसा है वैसा लिख देंगे। अब देखिए मैंने डिवाइड कैसे किया ये भी मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा। ऐसे डिवाइड किया, इस जीरो को यहाँ लिख दिया, तो कितने टाइम हुआ, फोर जीरो टाइम। तो जितने टाइम डिवाइड होता है इसको हम यहाँ लिख देंगे। जैसे इसमें डिवाइड किया तो कितने टाइम हुआ, फोर फाइव टाइम डिवाइड हुआ। ठीक है, समझ आ गया। तो देखो अगेन फिर देखना है कि टू से डिवाइड हो रहा है या नहीं। ये टू से डिवाइड हो रहा है, ये टू से डिवाइड नहीं हो रहा है, ये भी कंप्लीट टू से डिवाइड नहीं हो रहा है। ओके, डिवाइड होने का मतलब यहाँ पर है कंप्लीट डिवाइड होना ज़रूरी है। अब देखिए अगेन हम टू से डिवाइड करें तो ये टू से डिवाइड हो रहा है, जो नहीं हो रहा है उसको जैसा है वैसा लिखते जाना है। ये टू से डिवाइड हो रहा है, ये नहीं हो रहा है, ये नहीं हो रहा है। अब देखो आगे हमें किस पे बढ़ना है, अपने थ्री पे बढ़ना है कि थ्री से आपका कौन सा डिवाइड हो रहा है। ठीक है, तो हम ध्यान से देखें तो आपका यह थ्री से डिवाइड हो रहा है, लेकिन ये थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा, ये भी नहीं हो रहा है, तो इनको जैसा है वैसा लिख देना है। ये थ्री से कितनी बार डिवाइड हुआ, वन फाइव टाइम डिवाइड हुआ। अगेन देखो यह नहीं हो रहा है, ये भी नहीं हो रहा है, लेकिन ये थ्री से कितनी बार डिवाइड हुआ, फाइव टाइम डिवाइड हुआ। ठीक है, अब देखो थ्री से आगे कौन है, फाइव है, क्योंकि अब ये भी थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है, ये भी नहीं हो रहा है, ये भी नहीं हो रहा है, तो किससे डिवाइड होगा, आपका फाइव से डिवाइड हो रहा है। ये वन टाइम हो गया, ये वन टाइम हो गया, ये आपका फाइव से डिवाइड हो गया, वन टाइम और उसके बाद आपका सिक्स टाइम, नहीं सॉरी, उसके बाद सेवन टाइम। देखिए डिवाइड करके देख, देख लेते हैं, यदि कोई में ऐसा हो ना आपको, तो एक बार डिवाइड किया तीन आ गया, कितना सात बार, देखिए जीरो आ रहा है। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे हम देखें तो ये आपका क्या है, सत्रह एक Prime number है, ये सत्रह से ही डिवाइड होगा, तो यहाँ भी वन आ गया, यहाँ भी वन आ गया, यहाँ भी वन आ गया। जब आपका सब जगह वन वन आ जाए तो इसका मतलब आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब आपका LCM क्या है, LCM है इन सब फैक्टर्स का मल्टीप्लिकेशन। तो देखिए हम मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे टू आपका कितने टाइम आया हुआ है, फोर टाइम आया हुआ है। उसके बाद देखो थ्री आपका टू टाइम आया हुआ है, फाइव वन टाइम, और ये भी आपका वन टाइम आया हुआ है। अब देखिए ये आपका कितना बन जाता है, सिक्सटीन बन जाता है। तो आप क्या करो, सिक्सटीन को जब हम फाइव के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका कितना आता है, यहाँ पे देखिए कितना एटी आ गया, और ये आपका नाइन है, इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करें तो वन फिफ्टी थ्री आता है। अब देखो एट का इसके साथ मल्टीप्लाई करो कितना, ट्वेंटी फोर, टू कैरी चला गया, फोर्टी टू, फोर कैरी चला गया और आपका ट्वेल्व आ गया। ये जो जीरो है ये इसके पीछे लिख देते हैं। इस प्रकार से कैलकुलेशन करनी चाहिए। तो आपके पास इसका वैल्यू क्या निकल कर आया, बारह हज़ार दो सौ चालीस, ये आपका LCM निकला है। ठीक है, वीडियो कैसा लगा कमेंट कर बताएं। KCL academy by Surendra Khilery.